नमस्कार दोस्तों, GEETA VLOGS में आप सभी का स्वागत है। और आज मैं एक नई रेसिपी आप लोगों के साथ लेकर आई हूँ। एमपी की डिश है अप्पे और धनिया की चटनी। तो आप लोग बने रहिए वीडियो में लास्ट तक, वीडियो लास्ट तक देखिए देखिएगा। तो ये मैंने 500 ग्राम आधा किलो सूजी ली हुई है और ये मैंने वेजिटेबल लिए, प्याज है और ये शिमला मिर्च है, टमाटर है, हरी मिर्च है और गोभी है, फूल गोभी, और ये धनिया लिया हुआ है। बाकी जितनी सारी सब्जियाँ डालना चाहते हो आप लोग डाल सकते हो। मेरे पास जितनी थी घर में मैंने उतनी डाल दी हैं। और ये मैंने मतलब दही लिया है और दही को मैंने मिक्सर में अच्छे से फेंट दिया था, काफ़ी अच्छे से फेंट दिया था, क्योंकि फिर सूजी में थोड़ा वैसा दही रहता है तो इसलिए मैंने अच्छे से फेंट दिया था एकदम से। तो आप लोग वीडियो में लास्ट तक रहिएगा, कंटिन्यू वीडियो कीजिएगा, तभी आप लोगों को समझ में आएगा किस तरीके से अप्पे बनाते हैं। तो मैंने ये आधा किलो सूजी पूरी डाल दी है। आप लोग ना अपने हिसाब से लेना कितने लोग खाने वाले हैं। मेरे घर में नौ दस लोग थे तो मैंने उस हिसाब से ली है। और ये मैंने लिया है एक कांटा, मैगी खाने वाला जो कांटा होता है उसको लिया। और अब मैं डाल देती हूँ दही को। तो दही और सूजी को मैं अच्छे से फेंट लूँगी, काफ़ी अच्छे से। और दही जो है ना आप अपना सूजी के हिसाब लीजिएगा। मैंने जैसे आधा किलो दूध लिया था तो मैंने ढाई ग्राम से थोड़ा सा ऊपर दही डाला है और दही को अच्छे से फेंट लिया है, तो उस हिसाब से मैं डालूँगी और फिर बचा लूँगी। तो ये देखो मैं धीरे धीरे करके इस तरीके से फेंटती रहूँगी सूजी को। तो वीडियो अगर थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगे आप लोगों को तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा जल्दी से। और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिएगा, ताकि हम जो भी न्यू वीडियो डालें आप तक हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचे। तो इधर देखिए मैंने अच्छे से मतलब अगर कम पड़ जाता है तो मैं उस हिसाब से थोड़ा-थोड़ा करके फेंट मतलब डालती जा रही हूँ। और मैं पानी भी डालूँगी इसमें, तो काफ़ी अच्छे से बनाऊंगी। आप लोग वीडियो कंटिन्यू देखिएगा तभी आप लोगों को समझ में आएगा। और सच में ये बहुत टेस्टी और बहुत ज़्यादा हेल्दी रहती है डिश, तो आप लोग ये लोग ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मैं आप काफ़ी सारे रिक्वेस्ट के बाद मैं ये वीडियो लेकर आई। काफ़ी सारा रिक्वेस्ट था, बहुत पहले से आ रहा था कि मैडम एमपी की डिश अप्पे बना के दिखाओ मुझे, तो मैंने वही दिखाया है आप लोगों को। तो आप लोग वीडियो में लास्ट तक रहिएगा। तो इधर ये रखा था पानी मैंने गिलास में, तो पानी भी डालती जा रही हूँ क्योंकि सारा दही में नहीं फेंट सकती हूँ। सारा दही में फेंटूँगी, दही थोड़ा खट्टा था तो फिर कट ज़्यादा खट्टे हो जाएंगे तो अच्छा नहीं लगेगा। तो इस हिसाब से एकदम कम सामान में और बहुत जल्दी बना के मतलब दिखा सकते हैं। आपके घर में अगर गेस्ट वगैरह आते हैं, आप कुछ नया खिलाना पसंद करते हैं तो आप उन उन लोगों को भी ये नई डिश बना के खिला सकते हैं और बहुत ज़्यादा अच्छी रहती है। तो इस तरीके से मैं सूजी को अच्छे से फेंट लूँगी, काफ़ी अच्छे से फेंटूँगी, तभी एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट और स्पंजी अप्पे बन के तैयार होंगे। क्योंकि सूजी को अच्छे से फेंटना है। आप लोग देखते रहिए मैं किस तरीके से फेंटती हूँ और क्या करती हूँ। अगर आप लोगों ट्राई करें तो इसी तरीके से आप लोग ट्राई करें और तो हंड्रेड परसेंट अप्पे जो ना एकदम सॉफ्ट और स्पंजी बन के तैयार होंगे, ये गारंटी है मेरी, मतलब हंड्रेड परसेंट बहुत अच्छा बनेगा। और ये मैंने पहली बार ट्राई किया है, तो कोई देखकर और खाकर ये नहीं बता सकता था कि मैंने ये पहली बार ट्राई किया है। तो इस तरीके से मैंने अच्छे से सूजी को फेंट लिया है। तो इसको पतला नहीं करना है और इसको मैं मतलब फेंट के और ढक के रख दूँगी आधा घंटा के लिए। आधे घंटे के बाद मुझे इसमें वेजिटेबल डालने हैं। तो ये देखिए मैं देख लेती हूँ अच्छे से कि मतलब आ, क्या बोलते हैं, गाढ़ा है या पतला है, तो उस हिसाब से देख देख कर और मतलब फेंट रही हूँ काफ़ी अच्छे से। तो इसमें थोड़ा सा पानी और डालूँगी क्योंकि बहुत ज़्यादा गाढ़ा है, फूलेगा तो और गाढ़ा हो जाएगा। तो इसमें थोड़ा सा पानी और डाल देती हूँ। तो इस तरीके से पानी डाल दिया है मैंने और अब मैं इसको आधा घंटा के लिए ढक के रख देती हूँ। आधे घंटे बाद फिर मिलूँगी आप लोगों से और फिर मिलाएंगे वेजिटेबल। तो इधर आधा घंटा हो चुका था और फिर मैंने देखा है तो चेक किया है तो ज़रा अच्छे से काफ़ी गाढ़ा हो गया था, काफ़ी सूजी जो है ना काफ़ी ज़्यादा फूल गई है। तो फिर मैंने उस हिसाब से मतलब पानी डाला है और अब मैं डाल देती हूँ सारी सब्जियाँ। शिमला मिर्च है, गाजर नहीं थी हमारे पास, गाजर मिला नहीं था मेरे पास, थी भी नहीं, तो फिर ये शिमला मिर्च पे टमाटर डाल दिया है, गोभी भी डाल दिया है, हरी मिर्च लिया है काट के बारीक कटा हुआ, और ये प्याज। मतलब मुझे अपने सूजी के हिसाब कितना बनाना है उस हिसाब से वेजिटेबल डालने हैं। और इसमें जो दही है वो कंपलसरी है क्योंकि दही के बगैर अप्पे अच्छे नहीं बनते हैं। तो इस तरीके से वेजिटेबल डाल के मैं इनको अच्छे से चला लेती हूँ। और ये मतलब सोडा वगैरह और इसमें कुछ नहीं मैंने मिक्स किया और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बन के तैयार हुए थे। तो ये देखो मेरा सूजी जो है ना अच्छे से फेंट चुका है। और अब हम इसका तड़का तैयार कर लेते हैं। नमक डाल देंगे पहले इसमें, स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे और फिर मैं इसका तड़का तैयार करूँगी। क्योंकि अगर पहले नमक डाल देती तो फिर बहुत ज़्यादा दही पड़ा है तो खट्टा हो जाता है तो इसलिए बनाते टाइम ही नमक डालना है मुझे। ये चीज़ याद रखें, अगर दही खट्टा नहीं है तो पहले डाल दें नमक, अगर दही खट्टा है तो बनाते टाइम ही ऐड करें नमक को, नहीं तो फिर बहुत ज़्यादा खट्टा हो जाएगा। तो थोड़ा सा पानी और डालूँगी इस तरीके से, फिर से फेंट लूँगी। ये देखिए आप लोग बैटर हमारा लगभग अच्छे से, इसमें जो ना पूरा काम जो पूरा मेहनत जो है ना फेंटने के ऊपर है, जितना अच्छा फेंट लोगे उतना ज़्यादा अच्छा बनेगा। सॉरी मुझे नींद भी आ रही है, बहुत ज़्यादा जमाई आ रही है। तो इधर मैंने देखो चमचा रख दिया है उसमें, मतलब गैस पे गर्म होने, और उसमें मैं दो चम्मच रिफाइंड डालूँगी। और कढ़ाई वढ़ाई किसी में नहीं लगाना है, इस तरीके से तड़का बना लेना है जीरा का, वो सॉरी सरसों का बस, और कड़ी पत्ते का। कड़ी पत्ता है और सरसों है और कुछ नहीं है। तो कड़ी पत्ता का तो फ्लेवर ही इसमें आता है, तो इसलिए कड़ी पत्ता होना बहुत ज़रूरी है। तो इधर हमारा मतलब तेल गरम हो गया है, तेल में जो ना आग लग गई है, ये तेल से हाँ, आग जलने लग गई है। आप लोग देख लीजिए कितनी तेज़ मतलब तेल जलने लग गया है, उसमें आग लगी हुई है। मैं काफ़ी देर फूकती रही लेकिन ये बंद नहीं हुई, काफ़ी देर बाद बंद हुआ इस, जब मैंने इसको इस पे रख के और इस तरीके से फूका तभी ये जाके बंद हुआ, क्योंकि अगर एक साथ अभी डाल देती ना तो फिर आग लग जाती। और इसमें मैं डाल देती हूँ सरसों, सरसों राई कुछ भी आप लोग डाल सकते हैं। और ये देखो कड़ी पत्ता डाला है मैंने, और ये थोड़ा सा जीरा डालना चाहते हो तो डालो, नहीं डालना चाहते तो मत डालो। तो ये देखिए इसको मैं दोबारा से मतलब गर्म कर लेती हूँ ताकि कड़ी पत्ता और जो सरसों है ना अच्छे से चटक जाए। तो ये देखिए मैंने तड़का डाल दिया है और अब चम्मच से अच्छे से चला देती हूँ।
अच्छे से मिक्स कर देती हूँ। और अब मैं रख देती हूँ अप्पे स्टैंड। और इसमें दो दो बूंद रिफाइंड डाल देती हूँ, क्योंकि मेरे पास ब्रश नहीं है। ब्रश से लगा दो तो अच्छा रहता है। मैंने चम्मच से ही लगा दिया है और एक एक चम्मच मतलब थोड़ा थोड़ा बूंद बूंद डाल दिया है। और अब मैं इस बैटर को इस तरीके से भर देती हूँ हर एक खाने में। इस तरीके से सारे मतलब खाने में भर देंगे। जिस तरीके से इडली बनाते हैं बस वही है। और सिर्फ ये है डायरेक्टली सेके जाते हैं। इडली जो है ना उसमें भर के और पतीले में पानी भर के फिर मतलब सेके भाप से सेकी जाती है। और ये जो है ना तेल लगा के डायरेक्ट सेक दी जाती है। तो इस तरीके से अप्पे बनाते हैं हम। और आप लोग कैसे बनाते हो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और मेरा तरीका आप लोगों को कैसे लगा ये भी बताइएगा। और ये सच में बहुत ज़्यादा अच्छे बनते थे, बनते हैं, एकदम हेल्दी, बिल्कुल मस्त बनते हैं। तो ये देखो इस तरीके से भर दिए हैं मैंने सब में, एकदम गोल गोल से और स्पंजी से बन के तैयार होंगे ये। मैंने खाए तो बहुत बार थे लेकिन बनाए नहीं थे, पर पहली बार बना रही, पर कभी सोचा नहीं था पहली बार इतने ज़्यादा ही टेस्टी और हेल्दी बन जाएंगे। इधर मैंने पूरे अप्पे रख दिए थे और उस प्लेट से ढक दिए हैं। पंद्रह से बीस मिनट मैंने ढक दिए थे और अप्पे देखो अच्छे से पलट दिए मैंने दूसरी तरफ, और कितने अच्छे फूल फूले हुए हैं आप लोग देख सकते हो। और एकदम गोल्डन ब्राउन हुए हैं पूरे अच्छे से। इस तरीके से उल्टा पलटा के सेकने हैं, एकदम गोल्डन ब्राउन, देखने में एकदम मस्त और स्वस्थ, और खाने का मन नहीं हो और आपका खाने का मन हो जाए, इस तरीके से दिखने चाहिए। तो आप लोग देख लीजिए कितना सुंदर सिका हुआ है।
एक एक करके मैंने सारे निकाल लिए। मैं लगा देती हूँ प्लेट में, बच्चे लोगों को खाने को दे देती हूँ, क्योंकि ये गर्म ही बहुत मतलब टेस्टी लगता है। तो सबको खिला पिला के फिर मैं भी खा लूँगी और ये वीडियो शूट नहीं कर पाई खाते टाइम का तो मैं जब खा रही थी तब शूट कर लिया था।
खड़े थे। लेकिन जो माननीय अमित मंत्री जी थे, लेकिन उन्होंने एक और बात कही थी साहब यहाँ जो अड्डा है।
वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मेरा पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, मिलते एक और वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।